नमस्ष्वाद दोस्तों मैं डॉक्टर संजय कुमार गरेलू इलाज देखिए 100% सटीक इलाज देखिए मेरे वीडियो नमस्ष्वाद दोस्तों मैं डॉक्टर संजय कुमार आज आपकी लिए एक नहीं वीडियो लेकर आया हूँ अपने चैनल के मद्यम से आपको बताने जा रहा हूँ आर्वेदिक उप्चार घरेलूपाई जो आप घर पर ही करेंगे और आप स्वस्त रहेंगे आज की जो वीडियो है ये वीडियो है दिमाग के लिए और ये मैं आपको जो वीडियो देने जा रहा हूँ ये घर लूप चार के लिए वीडियो देने जा रहा हूँ जो आप घर पर ही करेंगे इसमें मैंने पहले भी वीडियो बनाई है उसमें मैंने कम मात्रा में बताई थे लेकिन अब जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इसमें आपको ग्रेलु उपचार में थोड़ी समग भी बढ़ा रहा हूँ क्योंकि लोगों को बहुत प्रोब्लम हो रही है नसों की ब्लॉकिज की और इसमें सिप्टम बहुत तेजी के साथ बढ़ते हैं तो आज की जो वीडियो है इसमें आपको लक्षन परेज और आपका इसमें उपचार क्या आप चाहरे घरेलू जो आप घर पर करेंगे और आपको इसमें बहुत लाब होने वाला है जिनकी कम समस्या है वो तो ठीक होंगे ही और जिनकी जादा समस्या है और जो English दवाईयां खा रहे हैं वो English दवाईयों को छोड़ पाएंगे वो लोग जो हैं जो English दवाईयों को छोड़ पाएंगे और जितना उनको दवाईयों को छोड़ पाएंगे और जितना उनको दवाईयों को छोड़ पाएंगे और जितना उनको दवाईयों को छोड़ एक तो इसमें तेल है और एक इसमें समगरी जो आपको किराने स्टोर से मिल जाएगी और ओयल आपको कि कुछ किराने स्टोर से मिल जाएंगे कुछ आपको अर्वेदिक स्टोर से मिल जाएंगे तो मैं शुरू करता हूँ आपका उपचार घरेल उपचार जो आपको घर पर ही करना है तेल बताने जा रहा हूँ तेल में आपको लेना है जैतून का तेल और इसमें आपको लेना है तिल का तेल और इसमें हो गया आपका कुसुम का तेल गरी का तेल और इसमें आपका हो गया नीम का तेल, कलौन जी का तेल, सरसो का तेल और इसमें आप साथ तेल मैंने आपको इसमें बता दिये हैं जो आपको इनको 50-50 ml आपको लेना है काहू का तेल, कद्दू का तेल ये नो तेल हैं जो आपको यूस करने हैं आपको इखटा करने है एक जगा इनको लाना है एक जगा लाके इनको मिलाना है और आपकी प्रावलम्स इसमें बहुत ठीक होगी ये कैसे बनाना है मैं आगे बताऊंगा अब मैं इसमें आपको बताने जा रहा हूँ किराना से इस्टोर से जो आपको समागरी मिल जाएगी इ इसमें आपका बीस ग्राम अकरोट इसमें लेना है आपको बादाम, बीस ग्राम चिलगोजा और बीस ग्राम अकरोट की गिरी और आपका हो गया इसमें तेज-पत्था बीस गिराम, 20 गिराम हो गई काली मिरच, 20 गिराम हो गया इसमें आपका जो मिसरी आती है, जो आप धागे वाली जो मिसरी आती है, उसको आपको यूज करना है, और 20 गिराम हो गई आपकी अक्रोटकी के दिए, ये 9 चीजे आपको इसमें करना है, इकटा और इसको आपको जो है, जितना आप इसको जैसे पीसेंगे तो इसे एक पॉडर की तरह बन जाना चाहिए यह माहीम पॉडर की तरह बन जाना चाहिए जो आपको यूज करना है और इसमें नो चीजे यह आपकी है जो एकत्रित आपको करनी है और इसको आप एक किसी डिपी में बंद करके रख लें औ और इसमें अब आगे बताने जा रहा हूँ किसे इसको योज़ करना है आपको इसको लेना है दूढ से, दूद लीजी और उसमें डालेए शहध, आदा गिलास दूढ और उसमें डालेए आप उक चमाश शहध और इसको आप क्या करना है? साथ गिराम की पुडिया बनानी है आपको ये पुडिया आपको साथ गिराम की पुडिया बनाके रख लेनी है और इसको आपको मॉर्निंग में सुबे खाली पेट इसको ले लेना है और जो ये तेल है इन नो तेलों को आप इखटा कर ले एक जगह पर और इसको आपको क्या करना है गरम करने के लिए आज पे रख दे और इसमें आपको डालनी है क्या डालना है 20 गिराम दालचीनी पिसी हुई और इसमें आप डाले 20 गिराम अजवेन 5 लोंग और साबुत लोंग डालनी है और इसमें आपको डालनी है 14-15 पोड़ी लहसुन की उसको छीलें और ग्रीन जिली उसकी ना काटें उसको ऐसे ही आप डाल दें और 14-15 पोड़ी हो गई आपकी लहसुन की और इसको आप आज पर पकाएं यह ब्लैक हो जाए जब अंदर चाकू मारके देखें लहसुन में ब्लैक हो गया है ठीक है उतार लीजिए फिर इसको आप ठंडा करते तेल को एक बोटल में छान लें और जो छनी में जो समगनी बच इसलिए आपका एक महीं पेस्ट बन जाएगा एक डिबी में करके रख लें बंद करके रख दें और जो यह तेल है जो मैंने आपको बताया है सुबह दुबह शाम रात हलक हलक के हाथ से आपको मालिश करने है नो उसको दबाना नहीं है पीछे गर्दन पे यह जड़ होती ह दिमाग की पीछे यहां इसको आप हलक हलक के आतों से मलें और फिर आपको सेक लगानी है बालू रेत लें उसको गरम कर लें एक ऐसा कोटन का कपर लें जो छने ना रेत और सेक लगाएं मूट बना लें पोटली बना लें और सेक लगाएं ऐसे सारे में तो इसमें जहां आ वर्णिंग में बहुत फाइदा होने वाला है और किनी को ज्यादा समस्या है तो जो सुबह में आप नाश्ते में आप जैसे ले रहें तो दो आप जो है आवले का मुरब्बा आता है उस पे चांदी का अवरग लगाएं वो आवले का मुरब्बा ले सकते हैं दूद के साथ क कोई प्रॉब्लम नहीं है और इसमें आपके प्रॉब्लम्स जो है ब्लॉकीज की जैसे जिनका सिंटम्स बहुत मतब कम है और बहुत इजली ठीक हो जाएंगे कहीं जाने कि आवशक्ता नहीं है और जिनकी ज्यादा समस्या है बहुत सिंटम्स आ गये है तो 20-50% तो उनको आराम मिल जाएगा दवाई छोड़े बिल्कुल इंगलीज दवाई से आपको इतना आराम नहीं मिलेगा क्योंकि इसमें साइट वेक्ट चलता ही चलता है बहुत लोग होते हैं ओपरेशन के लिए चले जाते अरे दिमाग की नसों का ओपरेशन होता ही नहीं है ब्लॉकीज इसको निकालने के लिए मैं आपको ये चीजे बता दी है जो घरी लूप चार है और इसमें आपको बताना चाहूंगा परहिज जो सबसे पहले है जैसे कि चावल, खटाई, अंडा, नोर्विज, शराप, वीडी, सिगरेट, गुठका ये सब तो आपको त्याग ना पड़ चीज आप खा भी सकते हैं जिनको ये चीजे खानी है नशे वाली है लेकिन नशा आप नहीं कर सकते जब तक ये आपका इलाज चला है तो इसमें मैंने आपको परहिज बता दिया जो आपको परहिज करने है बाहर की चीजे आपको नहीं खानी है कोई भी एक्सवारी वाली आपको चीज नहीं लेनी है, जिस पर X-PARRI लिखा है, कि इस टेम पर X-PARRI और आप उसको खा रहे हैं तो chemical है, और घर के मसाले भी आपको यूज नहीं करने हैं, जिस पर X-PARRI है, कि राना स्टोर से लाओ, खड़े मसाले अपने घर में X-PARRI यूज करो, कोई परब्लम नहीं है, थंडी चीजों से बचना है, थंडा पानी नहीं पीना, थंडा पानी सर पे नहीं डालना, जितना आप इन चीजों से बचोगी, बहुत जल्दी अपने आपको रिकवर करते चले जाओगे, और बहुत लोगों की हार्टबीट बढ़े जाती है, वो भी इसमें आपकी प्रॉब्लमज ठीक होगी, जैसे कि दिमाग की जिनको प्रॉब्लम होती है, तो 80-85 परेसेंड लोगों को दिल की भी परिशानी होती है, दिमाग की तो होती होती है, साथ में दिल की भी problem होती है जैसे कि घबराट आना आवाज सुनेंगे तो एकदम घबरा जाएंगे हाट बीट बढ़ जाएगी या हाथ पैर में एकमपन शुरू हो जाएगी तो ये symptoms आपके ये ठीक होंगे जैसे blockage में जो problems आती है और ये इलाज जो है आपका easily है कर सकते हैं आप इसको कोई problem नहीं है और जिनको ज़्यादा problem है जैसे 20-50% इस उप्चार से ठीक हो गए है तो ये WhatsApp नमबर चला है आप किलनीक पर आ सकते हैं WhatsApp की DP में जाएगे आपको पूरे information मिलेगी website चल रही है उपर वहाँ पर भी जाएंगे तो आपको पूरी information मिलेगी और online दवाई मंगा सकते हैं घर पर किलनीक पर आ सकते हैं easily दवाई आपके पास online पहुचेगी और आपकी problem जीवन पर के लिए ठीक होगी और ये परहेज जो इसमें बताया है वह परहेज भी जरूरी है और इसमें परहेज और भी है जो कि आपको करना है जो आप नहीं कर पाते चाह कर भी वो है tension किसी चीज की tension रखना आपके tension रखने से वह चीज सही नहीं होने वाली जो tension है उसको आपको निकालकर दिमाग से अलग रख देनी है अपना टैंशन होए दूसी जगे दिमाग लगाई है यह आपको करना है परेज में टैंशन रखना जो है वो भी है आपको टैंशन नहीं रखना है फ्री माइंड रहना है जितना आप free mind होकर ये नुस्का अपनाएंगे और मेरी वीडियो देखें, परेज करें, और भी वीडियो है मेरी, तो उसमें आपको बहुत फायदा होगा, और इसी के साथ वीडियो में समाप्स करता हूँ, अब मैं आप साग्या चाहूँगा, नमस्कार नमस्कार दोस्तो, मैं डाक्टर संजे कुमार, लाइक कीजिए, सब्सकाइब कीजिए, शेर कीजिए, और मुझे बहुत खुशी है कि मेरी वीडियो को पसंद किया गया, तेश में ही नहीं, विदेशों में भी, हमारे घरेलू इलाज, आर्वेदिक इलाज, आपके लिए 100% स